Hello friends, I am your study mate Sarika Ramola और आज हम करने वाले हैं भारतीय संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद को, ठीक है। उन अनुच्छेद को करने से पहले मैं एक रिवीजन टेस्ट आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। और उससे कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो भी मैं आपको बताती हूँ। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं पहले कुछ एमसीक्यूज। पहला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रीय गीत को गाया गया, ठीक है। चलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 1896 में, ठीक है। जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी इसकी स्थापना 1885 को हुई, ठीक है। उसके बाद हर साल वार्षिक अधिवेशन इसके होते थे, ठीक है। तो इसी अधिवेशन 1896 में राष्ट्रीय गीत को गाया गया, ठीक है। अब क्वेश्चन कैसे पुटअप होता है, और एक तो डायरेक्ट क्वेश्चन ये हो गया, दूसरा क्वेश्चन क्या बन सकता है कि इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की, ठीक है। तो अध्यक्ष रहे उस टाइम पे रहमतुल्ला एम साइनी, ठीक है, ये अध्यक्ष रहे। अब क्वेश्चन आ सकता है कि कहां पर ये अधिवेशन हुआ, तो ये अधिवेशन हुआ था कोलकाता में, ठीक है। और राष्ट्रीय गीत आपको पता है कौन सा है, वंदे मातरम है, और लिखा किसने है, बंकिम चंद्र चटर्जी ने। तो ये पांच छह क्वेश्चन एक साथ एक ही क्वेश्चन से निकल गए हैं, ध्यान रखिएगा इन चीज को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है और बहुत इंपॉर्टेंट है। निम्न में से कौन सा विषय राज्य सूची का नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रेलवे। रेलवे जो है वो राज्य सूची का विषय नहीं है। जो हमारा संविधान है उसमें 12 अनुसूचियां हैं, उसमें से जो सातवीं अनुसूची है उसमें तीन सूचियां हैं, ठीक है। एक है केंद्र सूची, दूसरी है राज्य सूची और तीसरी है समवर्ती सूची, ठीक है। और इनमें विषय को बांट दिया गया है सब्जेक्ट को। केंद्र सूची या संघ सूची जो होती है इस पे कानून बनाता है सेंटर, केंद्र बनाता है। राज्य में बेसिकली राज्य बनाता है, कभी-कभी कुछ कंडीशन में केंद्र भी बना सकता है। और जो समवर्ती सूची होती है इसमें केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं, ठीक है। तो रेलवे जो है यहाँ पे ये राज्य सूची का विषय नहीं है, क्योंकि रेलवे पे कानून सिर्फ और सिर्फ कौन बनाएगा, केंद्र सूची का विषय है तो केंद्र बनाएगा, ठीक है। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला लोकपाल विधेयक संसद में किस वर्ष प्रस्तावित किया गया, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, 1968 में, ठीक है। लोकपाल का जो कॉन्सेप्ट है ये काम क्या, पहले हम देख लेते हैं लोकपाल को, ठीक है। लोक, इसमें दो संस्कृत का ही शब्द है, दो शब्दों से मिलके बना है। लोक का अर्थ होता है लोग और पाल का अर्थ होता है यहाँ पे संरक्षक, ठीक है।
तो जो ये लोकपाल पद होता है ये क्या करता है कि उच्च सरकारी पदों पर जो आसीन व्यक्ति होते हैं उनके द्वारा कोई भ्रष्टाचार किया गया है, अगर कोई भ्रष्टाचार, तो उसकी शिकायतों को सुनता है और उस पर कार्रवाई करता है। ये लोकपाल का काम होता है, ठीक है। और सबसे पहले भारतीय संसद में कब प्रस्तुत किया गया? 1968 में किया गया। अब क्वेश्चन क्या आता है यहाँ पे कि विश्व में लोकपाल सबसे पहले किस देश में लाया गया? तो ये लाया गया सबसे पहले स्वीडन में, ठीक है। उसके बाद और देशों ने ये अपनाया। चलिए, तो ये हमारे रिवीजन क्वेश्चन हो गए हैं। अब हम पढ़ लेते हैं भारतीय संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद को। चलिए, तो ये है हमारा टॉपिक भारतीय संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेद, इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स के बारे में हम पढ़ेंगे। अब मैं आपको बता दूं कि जब हमारा संविधान लिखा गया उस टाइम पे हमारे पास टोटल अनुच्छेद थे, हम इसको इंग्लिश में ऐसे लिखेंगे आर्टिकल, ठीक है। उस समय जो अनुच्छेद थे वो कितने थे? तीन सौ पिचानवे। अब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट यानी संवैधानिक संशोधन करके कम से कम इनकी संख्या साढ़े चार सौ तक हो गई है, ठीक है। लेकिन अगर हम बोलें कि हमारे संविधान में कितने अनुच्छेद हैं तो तीन सौ पिचानवे ही आएंगे, ठीक है, तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद, ठीक है। तो हमारे संविधान में कितने अनुच्छेद हैं? तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद है। तो उन अनुच्छेदों में हम इंपॉर्टेंट अनुच्छेद पढ़ेंगे जो हमारे एग्जाम, हमारे कंपटीशन के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। ये चीजों का ध्यान रखना है हमें। चलिए अब हम देख लेते हैं पहले भाग में, पहले भाग में क्या दिया गया है, उसके इंपॉर्टेंट अनुच्छेद आर्टिकल्स को हम पढ़ेंगे। भाग हमारे पास, आपको मैंने बताया कितने भाग है हमारे अनुच्छेद में, सॉरी हमारे संविधान में बाईस भाग हैं, ठीक है। उसमें से जो पहला भाग है वो कहता है संघ एवं उसका क्षेत्र, यानी जो भाग फर्स्ट होगा उस पर काम केवल और केवल कौन करेगा? संघ, यानी हमारा सेंटर, केंद्र करेगा, ठीक है। राज्य इस पर काम नहीं करेंगे। इसके अंतर्गत आ जाते हैं आर्टिकल एक से लेकर चार तक, इसके अंतर्गत आते हैं भाग एक के अंतर्गत, ठीक है। भाग एक, सॉरी आर्टिकल एक क्या कहता है? आर्टिकल एक कहता है कि भारत राज्यों का एक संघ होगा, राज्यों का एक संघ होगा, यानी India that be Bharat shall be union state. तो ये किस अनुच्छेद में? अनुच्छेद एक में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। अनुच्छेद दो क्या कहता है कि नए राज्यों, नए राज्यों का निर्माण या प्रवेश, यानी हमारे देश में कोई भी नया राज्य अगर गठित होता है तो उसको उसको हम किस अनुच्छेद में रखेंगे? अनुच्छेद दो में रखेंगे, ठीक है? कोई भी भूभाग है, अगर उसको भारतीय क्षेत्र में मिला रहे हैं हम तो भी हम उसे कहाँ रखेंगे? अनुच्छेद दो में रखेंगे, ठीक है? तो नए राज्यों का निर्माण आ जाएगा अनुच्छेद दो में। अब अनुच्छेद तीन में देखिए, अनुच्छेद तीन कहता है कि राज्यों के क्षेत्रफल, राज्यों के क्षेत्रफल, सीमा व नाम परिवर्तन नाम परिवर्तन। मतलब समझे इसका कि जो हमारे पास राज्य हैं वर्तमान में, उनके क्षेत्र में परिवर्तन, उनकी सीमाओं में परिवर्तन और उनके नाम परिवर्तन होंगे आर्टिकल तीन के अंतर्गत, ठीक है? तो दो और तीन में कंफ्यूज नहीं करेंगे, क्योंकि दो क्या कहता है, जब भी कोई नया राज्य बनेगा तो इसमें रखा जाएगा, ठीक है? और किसी राज्य के क्षेत्र, सीमा और नाम में परिवर्तन करना है तो आर्टिकल तीन में रखा जाएगा। एग्जाम्पल देख लेते हैं। जब उत्तरांचल का नाम uttarakhand किया गया तो आर्टिकल किसमें आर्टिकल किससे अंतर्गत किया गया? आर्टिकल तीन के अंतर्गत किया गया, ठीक है। तेलंगाना जब नया राज्य बना तो उसको किस आर्टिकल के अंतर्गत रखा गया? आर्टिकल दो के अंतर्गत रखा गया, ठीक है। अब आर्टिकल चार क्या कहता है, पूछा नहीं जाता है कभी भी। आर्टिकल चार कहता है कि दो और तीन को किस प्रकार से यूज करके अप्लाई किया जाए, ये चार में बताया गया है, ठीक है। तो ये मैंने इसमें नहीं लिखा है। चलिए अब भाग दो में देख लेते हैं क्या इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं। जो भाग दो है इसको ध्यान रखिएगा, ये है सिटीजनशिप यानी नागरिकता से संबंधित। इसके जो आर्टिकल हैं वो हैं पांच से लेकर ग्यारह तक, ठीक है। अब इसमें क्वेश्चन दो टाइप से पूछे गए हैं अभी तक, अगर आप पीछे क्वेश्चन पेपर उठा के देखें तो। एक क्वेश्चन कि नागरिकता किस भाग में दी गई है और दूसरा क्वेश्चन कौन से आर्टिकल में नागरिकता का उल्लेख है, तो आर्टिकल पांच से लेके ग्यारह तक, ठीक है। बाकी हम नागरिकता एक अलग सा टॉपिक पढ़ेंगे कि नागरिकता के लिए क्या-क्या प्रावधान या किन किस आधार पर नागरिकता मिलती है या कैसे समाप्त होती है, वो हम अलग टॉपिक देखेंगे। बेसिकली यहाँ पे ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। अब आ जाता है बहुत इंपॉर्टेंट भाग तीन। अब जो भाग तीन है इससे अनलिमिटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ये है मौलिक अधिकार। भाग तीन में दिए गए हैं फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं, ठीक है। और आर्टिकल क्या है ये, आर्टिकल बारह से लेकर है पैंतीस तक। इन सब में क्या दिए गए हैं, मौलिक अधिकार के बारे में बताया गया है। जो मैं प्रॉपर अलग दो वीडियो मैंने इसमें बना, बनाए हुए हैं, दो चैप्टर करके मैंने इसको दो पार्ट में बनाया हुआ है, तो आप वहां से इसको पढ़ लेंगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे ये टाइम कंज्यूम करेगा अगर हम एक एक करके वही चीज दोबारा पढ़ेंगे, ठीक है। तो मौलिक अधिकार हमारे आर्टिकल बारह से लेके पैंतीस तक है, इसको आप जरूर देखिएगा भाग तीन में। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं भाग चार, क्योंकि अपने आप में ये चैप्टर भी हैं अलग अलग, ठीक है।
भाग चार क्या है? नीति निदेशक तत्व हैं और इसका आर्टिकल क्या है? आर्टिकल है थर्टी सिक्स से लेके फिफ्टी वन तक, ठीक है। नीति निदेशक तत्व है भाग चार। अब आप देखिए भाग चार ए, ये संवैधानिक संशोधन किया जाता है, उसके माध्यम से जोड़ा गया ए पार्ट को, और उसमें क्या कर दिए गए? मौलिक कर्तव्य यानी फंडामेंटल ड्यूटीज रख दी गई, और उसके लिए भी एक आर्टिकल रखा गया, वो आर्टिकल है फिफ्टी वन ए, ठीक है, क्योंकि फिफ्टी वन तक तो यहाँ आ गया था, अब फिफ्टी वन ए आ जाएगा। चलिए, अब जो हमारा मूल संविधान था इसमें मौलिक अधिकार तो थे लेकिन मौलिक कर्तव्य नहीं थे। तो एक समिति का गठन किया गया, उस समिति का नाम स्वर्ण सिंह समिति, ठीक है, स्वर्ण सिंह समिति। अब इस समिति ने रिपोर्ट दी कि भारत में अगर मौलिक अधिकार हैं तो मौलिक कर्तव्य भी होने चाहिए। तो इस आधार पर हमारे संविधान में एक संशोधन किया गया, क्योंकि मैंने आपको बताया मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य हमारे संविधान में नहीं थे, ठीक है। और हम इस समिति ने कहाँ से हमने लिए? रशिया से, ठीक है, रशिया से लिए, और पहले ये यूएसएसआर इसको कहते थे, ठीक है, और वर्तमान में रशिया। इस समिति ने कहा कि हमारे पास भी क्या होनी चाहिए? फंडामेंटल ड्यूटीज होनी चाहिए। रशिया से हमने ले ली, और किस समिति की सिफारिश पर? स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर। अब देखिए बयालीसवां संविधान संशोधन किया गया, ठीक है, और कब हुआ था? 1976 में, और हमने भारतीय संविधान में जोड़ दिए 10 फंडामेंटल ड्यूटी। इसके बाद एक और संवैधानिक संशोधन किया गया, छियासीवां संवैधानिक संशोधन 2002 में, ठीक है, 2002 में, और एक और ऐड कर दिया इसमें, ठीक है। तो टोटल हमारे पास कितने ड्यूटी हो गई? 11। वर्तमान में कितनी ड्यूटी है? 11 ड्यूटी है। अगर आपके पास क्वेश्चन कैसे भी पूछ सकते हैं कि वर्तमान में कितने फंडामेंटल ड्यूटीज हैं, तो 11 हैं। मूल संविधान में कितनी थी? तो थी ही नहीं, ये संवैधानिक संशोधन करके जोड़ा गया, इसको ध्यान रखेंगे। ये भी मैं पढ़ा चुकी हूँ, नीति निर्देशक भी पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं, भाग चार तक हमने वहां पे देख लिया है। अब हम देखेंगे राष्ट्रपति। राष्ट्रपति, अब यहाँ पे भाग कौन सा आ जाएगा? भाग पांच आ जाएगा। भाग पांच में, और भाग पांच में आर्टिकल कौन से हैं? बावन से लेके एक सौ इक्यावन तक, जितने भी इसमें आर्टिकल आएंगे वो भाग पांच के अंतर्गत आएंगे, ठीक है। अब उसमें राष्ट्रपति भी हो सकता है, उपराष्ट्रपति भी हो सकता है, संसद भी हो सकती है, प्रधानमंत्री भी हो सकती है, वो सब हो सकते हैं। तो हमें इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पढ़ने हैं। चलिए तो अब हम देख लेते हैं, पहला जो आर्टिकल है इसके अंतर्गत वो है आर्टिकल 52। आर्टिकल 52 क्या कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, ठीक है, यानी आपने किसी को राष्ट्रपति बना दिया तो कोई भी पूछेगा भाई किस आधार पे आपने राष्ट्रपति बनाया है, तो संविधान खोल के हम बता सकते हैं कि आर्टिकल बावन में लिखा गया है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। ये डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, ठीक है। 52 आर्टिकल। आर्टिकल 53 क्या कहता है कि राष्ट्रपति, देखिए राष्ट्रपति की शक्तियां एवं कार्य, ठीक है, राष्ट्रपति की शक्तियां और विशेषकर कौन सी शक्तियां, कार्यपालिका शक्तियां। चलिए आर्टिकल 54 देख लेते हैं। आर्टिकल 54 में है राष्ट्रपति का निर्वाचन। वैसे हमने राष्ट्रपति एक अलग टॉपिक है, वो भी हमने पूरा पढ़ रखा है, दो वीडियोस में पढ़ा है। एक में राष्ट्रपति का निर्वाचन प्रक्रिया पढ़ी है और दूसरे में हमने पढ़ा है राष्ट्रपति के कार्य एवं शक्तियां पढ़ा है, ठीक है। तो आप वहां जाके प्लेलिस्ट में जाके इसको भी पढ़ सकते हैं। चलिए तो नाइनटी, फिफ्टी फोर के अंतर्गत क्या है, निर्वाचन है राष्ट्रपति का। चलिए आर्टिकल 58 आ जाता है। अब 58 में क्या है कि राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, ठीक है, कौन सा व्यक्ति राष्ट्रपति बनने के योग्य है, इसके लिए योग्यता क्या है, वो 58 में है। अब बहुत इंपॉर्टेंट आ जाता है आर्टिकल 60, इसको भी ध्यान रखिएगा, ये भी क्वेश्चन में कई, कई बार पूछा गया है। आर्टिकल 60 क्या कहता है कि राष्ट्रपति को शपथ, ठीक है, किस आर्टिकल के अंतर्गत, 60 के अंतर्गत। अब आपने राष्ट्रपति को तो चुन लिया, अब आपने क्या किया, चुनने के बाद आर्टिकल 61 में आए और राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया स्टार्ट कर दी, यानी महाभियोग की प्रक्रिया, जिसको बोलते हैं प्रोसेस ऑफ इम्पीचमेंट, ठीक है। इम्पीचमेंट प्रोसेस जो होता है वो किसमें, आर्टिकल 61 में। इसको भी इंपॉर्टेंट करेंगे, बहुत बार रिपीटेड, रिपीटेडली ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो महाभियोग की प्रक्रिया आर्टिकल 61 में। अब आ जाते हैं आर्टिकल 72 में। आर्टिकल 72 में है राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्तियां, ठीक है, क्षमादान की शक्तियां। अब आपको मैं यहीं पे बता दूं कि जो राष्ट्रपति होता है उसको हर अपराध को क्षमा करने की शक्ति राष्ट्रपति के पास होती है, यहां तक कि मृत्युदंड को भी राष्ट्रपति क्षमा कर सकता है। ये चीज ध्यान रखिएगा, क्योंकि राज्यपाल को ये शक्ति प्रदान नहीं होती, नहीं दी गई है, केवल राष्ट्रपति को दी गई है मृत्युदंड को क्षमा करने की शक्ति। किस आर्टिकल के अंतर्गत, आर्टिकल 72 के अंतर्गत। चलिए एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, आजकल बहुत बार एग्जाम में पूछा जा रहा है ये वाला आर्टिकल 85। आर्टिकल 85 में क्या दिया गया है, राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा का विघटन।
ठीक है, राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वो लोकसभा का विघटन कर सकता है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत? आर्टिकल 85 के अंतर्गत। ठीक है, चलिए एक और इंपॉर्टेंट देख लेते हैं राष्ट्रपति से संबंधित आर्टिकल 123, ठीक है, 123। इसमें क्या है, राष्ट्रपति को अध्या, जो, सॉरी, राष्ट्रपति को जो अधिकार है अध्यादेश का, ठीक है, अध्यादेश की शक्ति राष्ट्रपति को है। यानी जब मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा बता देती हूँ, जो संसद का निर्माण होता है वो तीन स्तंभ से होता है। कौन कौन से? एक राष्ट्रपति, ठीक है, दूसरा राज्यसभा, तीसरा लोकसभा। ठीक है, तो अब आप देखिए संसद किसी भी नियम को कौन बनाएगी? संसद बनाएगी, जब इन तीनों प्रोसेस से वो कंप्लीट होगा। लेकिन कभी-कभी कंडीशन ऐसी आ जाती है कि लोकसभा भंग है या राज्यसभा की मीटिंग नहीं चल रही है और कोई नियम या कोई आदेश बहुत ज़रूरी है, उसकी नीड है पूरे देश में, तो राष्ट्रपति एक आदेश ले आएँगे जिसे क्या कहेंगे? अध्यादेश कहेंगे। और इसकी भी वैसी ही पावर होगी जैसे किसी नियम की होगी, जैसे संसद से पास होके कोई नियम आता है। ठीक है, बाकी जो प्रोसेस होगा अध्यादेश का वो आगे चलता रहता है, लेकिन इसका भी उतनी ही वैल्यू होती है अध्यादेश की। ठीक है, तो ये शक्ति प्रदान किसको है? राष्ट्रपति को, आर्टिकल 123 के अंतर्गत। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं राष्ट्रपति से संबंधित आर्टिकल 143। अब आप देखिए इसमें है सलाहकारी शक्ति। ठीक है, राष्ट्रपति देखिए सुप्रीम कोर्ट से सलाह ले सकता है। ठीक है, कोई भी सलाह राष्ट्रपति सुप्रीम कोर्ट से ले सकते हैं, लेकिन राष्ट्रपति उसे मानने के लिए बाध्य नहीं है और ना ही सुप्रीम कोर्ट देने के लिए बाध्य है। ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे आप, ये आर्टिकल भी बहुत बार पूछा जाता है। मतलब मैं कितने में इंपॉर्टेंट लिखूं, सारे इंपॉर्टेंट ही है। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति में बहुत सारे आर्टिकल इंपॉर्टेंट हैं, वो चैप्टर में आप देखिएगा, जो प्लेलिस्ट में जाके आप देखेंगे। फिलहाल हम यहाँ पे इंपॉर्टेंट आर्टिकल में दो आर्टिकल पढ़ेंगे उपराष्ट्रपति के। चलिए, एक है आर्टिकल 63, इसमें क्या कहा है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। ठीक है, जैसे राष्ट्रपति के लिए बोला था वैसे ही उपराष्ट्रपति के लिए आर्टिकल 63 में कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा। आर्टिकल 64 क्या कहता है कि उपराष्ट्रपति जो होगा वो राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करेगा, रूप में कार्य करेगा, ठीक है। चलिए, जो उपराष्ट्रपति होते हैं उनका काम ही क्या होता है, राज्यसभा के सभापति के रूप में वो कार्य करते हैं, ठीक है, अध्यक्ष के रूप में, या हम इसे सभापति बोलते हैं, उनके दायित्वों को निभाते हैं। किस आर्टिकल के अंतर्गत? आर्टिकल 64 के अंतर्गत। और यही मैं आपको बता दूं कि जो भारत के उपराष्ट्रपति होते हैं उनको जो वेतन मिलता है, ठीक है, आपके नॉलेज के लिए बता दूं कि उनको जो वेतन मिलता है वो उपराष्ट्रपति के लिए उनको वेतन नहीं मिलता है, बल्कि किसके लिए मिलता है, राज्यसभा के सभापति के रूप में काम करने के लिए मिलता है, ठीक है, राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करने के लिए मिलता है, न कि उपराष्ट्रपति के। तो ये हो गए उपराष्ट्रपति से संबंधित महत्वपूर्ण आर्टिकल्स। चलिए हम नेक्स्ट देख लेते हैं प्रधानमंत्री को, ठीक है। प्रधानमंत्री का जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वो हम देखेंगे, इसके अलावा और चीजें देखेंगे। अब आप देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे आर्टिकल 74 की। आर्टिकल 74 की हम बात करें तो इसमें कहा है कि राष्ट्रपति की सहायता एवं सलाह के लिए एक मंत्री परिषद होगी, ठीक है, एक मंत्री परिषद का गठन किया जाएगा आर्टिकल 74 के अंतर्गत। और किसके लिए? राष्ट्रपति की मदद व सलाह के लिए, ठीक है, इसके लिए मंत्री परिषद बनी है। अब इस मंत्री परिषद का जो हेड होगा वो आर्टिकल 75 में होगा कौन? प्रधानमंत्री। इसे ध्यान रखेंगे, ठीक है। आर्टिकल 74 मैं बार बार बोल रही हूँ ताकि आप लोगों को समझ आ जाए, आप उसे रटो नहीं बल्कि आप समझो इसे, ठीक है। आर्टिकल 74 क्या बोलता है कि एक मंत्री परिषद होगी राष्ट्रपति की सहायता व सलाह के लिए, और उस मंत्री परिषद का हेड 75 के अंतर्गत कौन होगा? प्रधानमंत्री होगा, ठीक है। दो दो आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए, एक आ जाता है आर्टिकल 76। आर्टिकल 76 मैंने आपको ये भी पढ़ा रखा है, ये है भारत के महान्यायवादी का, ठीक है, भारत का एक महान्यायवादी होगा, आर्टिकल 76 कहता है। यानी ये भी क्या है, एक संवैधानिक पद है। और ये जो महान्यायवादी होते हैं इनकी नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, ठीक है। बेसिकली कितने साल के लिए? पांच साल के लिए करते हैं, लेकिन राष्ट्रपति चाहे तो इन्हें पद से पहले भी हटा सकते हैं। किसको? महान्यायवादी को। अब इनका काम क्या होता है? इनका काम होता है भारत सरकार को कानूनी सलाह देना, ठीक है, यानी ये क्या है, भारत के विधिक सलाहकार हैं महान्यायवादी आर्टिकल 76 के अंतर्गत। चलिए नेक्स्ट आ जाता है, अब ये तीन आर्टिकल हम एक साथ पढ़ेंगे, ये वाले, ठीक है, आर्टिकल 79, 80 और 81। अब आप देखिए संसद, पहले मैं आपको यहाँ पे समझा देती हूँ, ठीक है। अब संसद के कितने अंग हैं? दो अंग हैं। एक है राज्यसभा, जिसको क्या कहते हैं, अपर हाउस, ठीक है, अपर हाउस, और दूसरा हो जाता है लोकसभा, जिसे कहते हैं लोअर हाउस, ठीक है। ये बड़ा सदन है उच्च, और लोकसभा निम्न सदन है, और इनसे क्या बनी है, संसद बनी है। अब संसद को रख दिया है आर्टिकल 79 में, याद करने के लिए, ठीक है। सबसे पहले आ जाएगी संसद। उच्च सदन कौन सा हो जाएगा, राज्यसभा। तो संसद का गठन हमने पढ़ लिया 79 में, और 80 में क्या बोला मैंने, राज्यसभा का गठन, ठीक है, यहाँ संसद का गठन। चलिए अब लोअर सदन कौन सा है, हाउस, लोकसभा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लोकसभा का गठन, ठीक है। तो ये तीनों एक साथ याद करने हैं। 79 संसद का गठन, 80 राज्यसभा का गठन, 81 लोकसभा का गठन, ठीक है। कंफ्यूज नहीं करेंगे, मैंने इसको डिटेल से बता दिया है। चलिए चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं आर्टिकल 100, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 100 जो है वो क्या कहता है, दो तीन चीजें इसमें हैं, लेकिन हमें क्या पढ़ना है। सबसे पहले, अगर किसी सदन में गणपूर्ति नहीं है, ठीक है, अगर किसी सदन में गणपूर्ति यानी कोरम हम कहते हैं, कुल सदस्य संख्या के एक बटे दस सदस्य अगर उपस्थित नहीं है तो जो सदन का अध्यक्ष होगा तो वो उसकी कार्रवाई को रोक सकता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इतने सदस्य नहीं है तो कार्रवाई जो हमारा जो बैठक है उसका फायदा नहीं है, एक तो ये हो सकता है, ठीक है, गणमूर्ति। दूसरा अगर हम देखें कोई भी सदन है उसमें अगर वोटिंग हो जाए पचास पचास परसेंट, ठीक है, इक्वल हो जाए, ये मैं आपको बता रही हूँ, पचास एग्जाम्पल दे रही हूँ, इक्वल अगर वोटिंग हो जाती है तो आप देखिएगा कि क्या होता है कि जो सदन का अध्यक्ष या सभापति होगा वो निर्णायक मत दे सकता है, ठीक है, क्या कर सकता है वो, निर्णायक मत दे सकता है, ताकि जो विधेयक, ठीक है, जिस विधेयक पर विवाद हो रहा है वो निर्णायक किसी निर्णय तक पहुंच सके, ठीक है। तो ये चीजें आपको रखनी है। एक गणपूर्ति के लिए होता है आर्टिकल 100 और दूसरा निर्णायक मत के लिए, ठीक है, जिसमें प्रयोग कौन कर सकता है निर्णायक मत, अध्यक्ष या सभापति, ठीक है, किसी भी सदन का, दोनों लोकसभा या राज्यसभा में से। चलिए अब आ जाता है आर्टिकल 105, 105, इसमें है विशेषाधिकार संसद के सदन सदस्यों के, ठीक है।
विशेषाधिकार की बात हो रही है और विधानसभा की हम बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, केवल और केवल किसकी, संसद के सदस्यों की, ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल आ रहा है आर्टिकल 108, यहाँ से बहुत क्वेश्चन बनते हैं, देख लेते हैं। देखिए आर्टिकल 108 में क्या होता है कि कभी लोकसभा व राज्यसभा किसी विधेयक और साधारण विधेयक पर डिस्कस कर रहे हैं और उनमें विवाद हो जाता है और कोई निर्णय नहीं आ पाता है, तो इस कंडीशन में क्या होगा कि राष्ट्रपति, ठीक है, एक संयुक्त बैठक बुलाते हैं, ठीक है, एक ज्वाइंट मीटिंग बुलाते हैं, संयुक्त बैठक को बुलाते हैं, ठीक है। आर्टिकल 108 में क्या है, संयुक्त बैठक है। इस संयुक्त बैठक को बुलाते हैं और इसमें ये विधेयक रखा जाता है जिसपे विवाद हुआ था। अब इस बैठक की जो अध्यक्षता है वो कौन करता है, लोकसभा अध्यक्ष करता है, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पे ध्यान रखनी है कि आर्टिकल 108 में क्या होती है, संयुक्त बैठक होती है जिसकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष करते हैं और बुलाते कौन है, राष्ट्रपति बुलाते हैं, ठीक है। ज्वाइंट मीटिंग कभी भी विधानसभाओं में नहीं होती है, मैं यहीं पे बता दूं, केवल लोकसभा और राज्यसभा के मामले में ज्वाइंट मीटिंग होती है, ठीक है। चलिए, तो ये आप क्लियर कर लीजिएगा आर्टिकल 108, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। चलिए आर्टिकल 110, आर्टिकल 110 में क्या है, धन विधेयक, मनी बिल है इसमें, ठीक है, धन विधेयक है। अब देखिए कोई भी बिल धन विधेयक है अथवा नहीं, इसका अंतिम निर्णय कौन करता है, लोकसभा का अध्यक्ष करता है, ठीक है। क्वेश्चन यहां से ज्यादा पूछा जाता है। एक तो डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि किस आर्टिकल के अंतर्गत धन विधेयक है, आर्टिकल 110 के अंतर्गत है, और कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं, इस पर अंतिम निर्णय कौन देगा, तो लोकसभा अध्यक्ष देगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट आर्टिकल है आर्टिकल 112। आर्टिकल 112 को आप सीधे समझिए, ये क्या है, बजट। इसमें क्या दिया गया है, बजट दिया गया है, जिसको हम क्या बोलते हैं, वार्षिक वित्तीय रिपोर्ट या बजट हम इसे कहते हैं। चलिए, तो आपके पास अगर क्वेश्चन आएगा कि बजट किस आर्टिकल के अंतर्गत है, तो आर्टिकल 112। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट है आर्टिकल 116, काफी एग्जाम में पूछा जा रहा है, ठीक है। पहले इसको इतनी इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती थी, लेकिन धीरे धीरे जैसे क्वेश्चन स्टैंडर्ड बढ़ता जा रहा है तो अब वो नई नई चीजें लेके आ रहे हैं। आर्टिकल 116 में क्या है, लेखानुदान, लेखानुदान इसमें, ठीक है। अभी लेखानुदान क्या होता है, देखिए, लेखानुदान क्या होता है? जब बजट पेश हो गया है, कुछ खर्चे ऐसे होते हैं जो बजट में नहीं दर्शाए गए हैं, ठीक है, बजट में छूट जाते हैं या बजट से उनको अलग कर दिया जाता है, तो अलग से लेखानुदान के अंतर्गत क्या होता है कि उन खर्चों के लिए एक अलग से विधेयक संसद में पास करवाया जाता है, ठीक है, अलग सा विधेयक संसद में पास किया जाता है और उन खर्चों के लिए क्या होता है, लेखानुदान उनको कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं उन्हें, लेखानुदान, आर्टिकल 116 के अंतर्गत दिया गया है जो। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं आर्टिकल 117, ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। आर्टिकल 117 में है वित्त विधेयक, ठीक है, वित्त विधेयक, तो इसको याद रखेंगे। आर्टिकल 110 धन विधेयक, आर्टिकल 112 बजट दिया गया है, आर्टिकल 116 बजट में जो खर्चे रह गए हैं उनको अलग से संसद में एक विधेयक के द्वारा प्रस्तुत किया गया और उसे पास किया गया और उसको लेखानुदान कहा गया, ठीक है, आर्टिकल 116। आर्टिकल 117 क्या कहता है कि इसमें वित्त विधेयक होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है सर्वोच्च न्यायालय। सर्वोच्च न्यायालय से इंपॉर्टेंट हम लोग यहाँ पे आर्टिकल्स पढ़ लेते हैं। सर्वोच्च न्यायालय में जल्दी पढ़ाने वाली हूँ तो उसमें हम बहुत सारे आर्टिकल देखेंगे, ठीक है, लेकिन अभी हम जो महत्वपूर्ण आर्टिकल देख रहे हैं उसमें महत्वपूर्ण देख लेते हैं। चलिए आर्टिकल 124, आर्टिकल 124 में क्या है कि भारत में एक सुप्रीम कोर्ट का गठन या स्थापना, ठीक है, किस आर्टिकल के अंतर्गत, आर्टिकल 124 के अंतर्गत। चलिए आर्टिकल 117 में क्या होता है, तदर्थ न्यायाधीश। अब तदर्थ न्यायाधीश क्या होते हैं, एडहॉक, ठीक है, तदर्थ न्यायाधीश किस अनुच्छेद के अंतर्गत, अनुच्छेद 127 के अंतर्गत, ध्यान रखना इसको, ठीक है, आर्टिकल 127 के अंतर्गत। देखिए अगर कभी कोरम के, कोरम पूरा ना हो यानी न्यायाधीश कम हो सुप्रीम कोर्ट में, तो न्याय, उच्च को, उच्च हाई कोर्ट से हम किसी भी न्यायाधीश को ला सकते हैं, ठीक है, जो कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने के योग्य हों, ठीक है, कोरम पूरा करने के लिए। तो ऐसे न्यायाधीश को क्या कहा जाता है, तदर्थ या एडहॉक न्यायाधीश कहा जाता है, जिसका वर्णन किसमें है, आर्टिकल 127 में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आर्टिकल 131। आर्टिकल 131 में सुप्रीम कोर्ट के प्रारंभिक अधिकार हैं, ठीक है, क्या है, प्रारंभिक अधिकार हैं, इसको मूल अधिकार भी कहते हैं। अब प्रारंभिक अधिकार, अगर केंद्र और राज्यों के बीच कोई विवाद हो गया या केंद्र या दो राज्यों के बीच कोई विवाद, विवाद हो जाता है तो उसकी सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में होगी, न कि किन्हीं हाई कोर्ट में होगी, ठीक है। कहाँ होगी, सुप्रीम कोर्ट में। ये अधिकार किसको है, सुप्रीम कोर्ट को है, इसको कहा गया है सुप्रीम कोर्ट का प्रारंभिक अधिकार आर्टिकल 131 के अंतर्गत, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है ये।
चलिए, आर्टिकल एक इसमें रिव्यू किया जाता है आर्टिकल एक में, ठीक है। जो अब देखिए इसमें क्या होता है कि संसद अगर कोई विधि बनाती है, ठीक है, कार्यपालिका ये संसद कोई विधि बनाती है और वो क्या होती है, संविधान का उल्लंघन कर रही है वो विधि संसद द्वारा बनाई गई, तो न्यायपालिका उसको क्या कर सकती है, शून्य घोषित कर सकती है, ठीक है। यानी ये क्या कर रहे हैं, इसका न्यायिक पुनरावलोकन कर रहे हैं, ठीक है। क्या कर रहे हैं, न्यायिक पुनरावलोकन कर रहे हैं, ठीक है। किसका, जो नियम बना है आर्टिकल एक के अंतर्गत ये कहा गया है। चलिए आर्टिकल 143 अभी हमने पढ़ा था राष्ट्रपति वाले में भी, तो आर्टिकल 143 का अधिकार यहाँ सुप्रीम कोर्ट को भी है कि राष्ट्रपति क्या करते हैं, इनसे सलाह मांगते हैं और राष्ट्रपति उसे मान भी सकते हैं और नहीं भी मान सकते हैं, ठीक है। तो आर्टिकल 143 में क्या आएगी, सलाहकारी शक्तियां, जो न राष्ट्रपति के लिए बाध्य हैं और ना ही सुप्रीम कोर्ट के लिए बाध्य हैं, ठीक है। तो चलिए ये हमने यहाँ पे पढ़ लिया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को, और बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो रहा है तो इसको अब जो बचे हुए आर्टिकल्स हैं हम उसको दूसरे पार्ट पे पढ़ लेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। इसके साथ ही मैं आपको दो तीन क्वेश्चन और रिवीजन के लिए करवा देती हूँ, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल मुख्यमंत्री एवं मुख्यमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आर्टिकल 164 पार्ट वन के अंतर्गत, ठीक है। इसको ध्यान रखेंगे, काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। किस राज्य में एक सदनीय विधायिका है? चार ऑप्शन दिए गए हैं और राइट आंसर क्या हो जाएगा, मध्य प्रदेश, ठीक है। मध्य प्रदेश में जो विधानमंडल है उसमें दो पार्ट हैं, एक राज्यपाल है, ठीक है, और दूसरा विधानसभा, ठीक है। और जो ये अन्य तीन ऑप्शन है यहाँ पे क्या है, द्विसदनीय व्यवस्था है। इसी के साथ हमारे जो भारत है ये जो द्विसदनीय व्यवस्था है, ठीक है, वर्तमान में छह राज्यों में है। कितने राज्यों में है? छह राज्यों में है। तीन तो आपके सामने हैं, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश। तीन और के नाम मैं आपको बता देती हूँ। एक है बिहार, ठीक है, दूसरा यूपी, तीसरा तेलंगाना, ठीक है। अब हो गए छह, बिहार, यूपी, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र, ठीक है। इससे पहले जम्मू कश्मीर में भी था, तो तब सात राज्य थे जिसमें विधान परिषद भी थी, लेकिन जम्मू कश्मीर क्या बन चुका है, केंद्र शासित प्रदेश बन चुका है। तो वर्तमान में छह राज्य हैं जहां पर विधानसभा और विधान परिषद दोनों हैं, ठीक है, तो इसको भी याद रखेंगे। चलिए, तो ये हो गया हमारा आज का महत्वपूर्ण भारतीय संविधान के जो अनुच्छेद थे। इसी का दूसरा पार्ट में लेके आऊंगी जल्द ही। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, क्योंकि जो आप एग्जाम देंगे वो एक दिन के प्रैक्टिस सेट से नहीं होगा। मैं हमेशा कहती हूँ, एक दिन अगर आपने सौ नंबर, एक हज़ार नंबर, एक हज़ार नंबर का क्वेश्चन पेपर कर दिया तो उससे नहीं होगा, बल्कि आपको हर चैप्टर को पढ़ना पड़ेगा। कैसे क्वेश्चन पुटअप होते होंगे, होते हैं, ये हमेशा देखना होगा, ठीक है, तब जाके आप एग्जाम पेपर में क्वेश्चन कर पाएंगे। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, पढ़ते रहिए।